हेलो एवरीवन दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, एकदम मस्त होंगे। आज के इस वीडियो में आप लोगों को ms paint application में इस तरह के ड्राइंग्स कैसे किया जाता है आज सिखाने वाला हूं। यदि आप भी अपने कंप्यूटर में इस तरह के ड्राइंग्स करना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। साथ ही यदि आप हमारे वीडियो पे नए होंगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल वाली नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और हमारी वीडियो को सबसे पहले आप देख सकें। हमारी दूसरी चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस चैनल को भी फॉलो कर लेंगे। तो चलिए हम देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर में ms paint application को ओपन कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर अपने कंप्यूटर में ms paint application को ओपन कर लेते हैं। ms paint application open करने के बाद सबसे पहले आप गोलाकार शेप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप शेप का आउटलाइन का साइज चूज कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए कुछ इस तरह से आप यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। चलिए ये हमारा एक ड्रॉ है और हम यहाँ पे दूसरी और एक ड्रॉ करेंगे। इसे बीच में अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। एडजस्ट करने के लिए इसके ऊपर माउस पॉइंटर रखकर लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे बीच में। उसके बाद एक और ड्रॉ करेंगे, माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए कुछ इस टाइप से ही ड्रॉ करना है और इसको चारों तरफ से आप यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ से आप विड्थ वगैरह बढ़ा के और हाइट वगैरह बढ़ा के आप यहाँ पे कर सकते हैं। हाइट वगैरह बढ़ाना है तो टॉप और बॉटम में रखेंगे इस टाइप से, और विड्थ बढ़ाना है तो लेफ्ट और राइट साइड के वर्गाकार बिंदु पर रख के आप यहाँ पे शेप की साइज़ को एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे फिर से गोलाकार शेप ही सेलेक्ट रहेगा और यहाँ से एक बड़ा सा आप गोला यहाँ पे ड्रॉ करेंगे जो कि कुछ इस टाइप से होगा। और ये जो गोलाकार शेप होगा दोनों साइड से सटा के होना चाहिए, देख रहे हैं आउटलाइन के साथ सटा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा बड़ा ड्रॉ कर दिया इसको बीच में कर दिया, ऐसा नहीं। ये ऐसा लगना चाहिए जैसा कटोरी होता है ना, वैसा आपको दिखाई देना चाहिए। इस तरह से आप यहाँ पे ड्रॉ करने के बाद आप इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। एडजस्ट करने के बाद जो ऊपर का पार्ट बच जाता है उसको इरेज करेंगे। इरेज करने के लिए हम क्या करेंगे, अपने यहाँ पे इरेजर ऑप्शंस को एक्टिव करेंगे। उसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप इरेजर की साइज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की के साथ आप प्लस की को प्रेस करेंगे तो आपका इरेजर की साइज़ बढ़ेगा। उसके बाद आप यहाँ पे इरेज ऐसे करेंगे तो आपको हो सकता है गड़बड़ी हो जाए, तो आप यहाँ पे मैग्नीफायर सेलेक्ट करके आप पिक्चर को थोड़ा सा जूम इन कर लेंगे। क्लिक करके माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए उसके बाद फिर से इरेजर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कुछ इस टाइप से अच्छे से इरेज करेंगे। यहाँ पे इधर इरेज होने के बाद आप हॉरिजॉन्टल स्क्रॉलिंग करके आप दूसरी साइड चले आएंगे और इधर भी आप क्या करेंगे, माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए इस जगह की पार्टीशन को इरेज करेंगे कुछ इस टाइप से। इरेज करने के बाद ये जो आप अपनी पेज पिक्चर को जूम इन किए हुए हैं, अब इसको जूम आउट करेंगे। तो आपको जूम आउट करने के लिए यहाँ पर माइनस पे क्लिक करना है, स्टेटस बार में देख रहे हैं माउस पॉइंटर। उसके बाद आप यहाँ पे सेलेक्ट कर ड्रॉप डाउन मेन्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लेंगे फ्री फॉर्म सिलेक्शन।
लेने के बाद आपको माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए कुछ इस टाइप से ऊपर का जो पार्टीशन है इसको पूरी तरह से सेलेक्ट कर लेंगे और अपनी कीबोर्ड से डिलीट बटन प्रेस करके हटा लेंगे, यानी कि उसको यहाँ से इरेज कर देंगे। उसके बाद अब यहाँ पे कटोरी में हम यहाँ पे कलर फिल करेंगे। कलर फिल करने के लिए हम एडिट कलर में क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कलर बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हम कलर बना लेते हैं। कलर बनाने के बाद अब आप यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे बकेट सेलेक्ट करेंगे, जिसको फिल विथ कलर भी बोला जाता है, और यहाँ पर माउस का लेफ्ट बटन प्रेस कर देंगे तो कलर यहाँ पे फिल हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे ऊपर की जो ऊपर का जो सतह है उस पर आप कलर भरने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर उसी कलर को रखेंगे सेलेक्ट और एडिट कलर में आकर हम यहाँ पे इसी कलर को थोड़ा सा ऊपर की ओर ट्रैक कर देंगे। यहाँ से कलर को थोड़ा सा स्मूथ कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे कलर फिल कर देंगे और आउटलाइन में भी वही कलर सेम कर देंगे। उसके बाद कलर वन में आप यहाँ पर फिर से रेड कलर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप रेड कलर फिल कर देंगे। इतना करने के बाद अब आप यहाँ पे फिर से गोलाकार शेप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर कलर वन में आप येलो कलर सेलेक्ट करेंगे। कलर वन में आप येलो कलर सेलेक्ट करके उसके बाद माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए यहाँ पे कुछ इस टाइप से आप ड्रॉ करेंगे और इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। इसे अच्छे से एडजस्ट करने के बाद अब आप इसके अंदर येलो कलर फिल करेंगे। उसके लिए आप यहाँ पे बकेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर लाकर लेफ्ट बटन क्लिक कर देंगे माउस का, तो यहाँ पे येलो कलर फिल हो जाएगा क्योंकि आपका कलर वन में येलो कलर है। उसके बाद ब्रश के ड्रॉप डाउन मेन्यू पे क्लिक करके आप यहाँ पे एयर ब्रश को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से सबसे मोटा वाला लेंगे साइज़। ब्रश का जो साइज़ होगा चौबीस पिक्सल होगा। लेने के बाद आप यहाँ पे मैग्नीफायर फिर सेलेक्ट करके अपनी पिक्चर को थोड़ा सा जूम इन कर लेंगे और यहाँ पे फिर से ब्रश सेलेक्ट करके स्प्रे वाला और माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए कुछ इस टाइप से आप यहाँ पे स्प्रे करेंगे। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिए और स्प्रे कीजिएगा। अगर गलती होता है तो आप कंट्रोल जीट करके आप एक स्टेप पीछे आ सकते हैं सुधार करने के लिए, ठीक है। स्प्रे करने के बाद अगर आपका अच्छे से स्प्रे हो जाता है तो आप यहाँ पे जो पिक्चर को जूम इन किए हैं उसके बाद आप जूम आउट करेंगे। जूम आउट करने के लिए आप स्टेटस बार में माइनस पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से एडजस्ट कर लेते हैं फिलहाल। उसके बाद हम यहाँ पे जूम आउट करने के लिए माइनस पे क्लिक करके हम जूम आउट करेंगे, हंड्रेड परसेंट में कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे कर्व लाइन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे रेड कलर या फिर येलो कलर रख सकते हैं। चलिए हम रेड कलर रखते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए आप कुछ ऊपर की ओर ड्रैग करेंगे और ये जो कर्व लाइन है आप इसको दो बार मोड़ सकते हैं। तो आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम में नीचे से मोड़ेंगे कुछ इस टाइप से और सेकंड टाइम में आप ऊपर से कुछ इस टाइप से मोड़ेंगे।
उसके बाद आप यहाँ पे फिर से एक और कर्व लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ से सीधा ड्रॉ करेंगे सीधा नीचे की ओर यहाँ तक। उसके बाद हम ऊपर से क्या करेंगे, माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए कुछ इस टाइप से करेंगे और सेकेंड टाइम में हम नीचे से कुछ इस टाइप से करेंगे। हो गया। उसके बाद हम यहाँ पर फिर से कलर वन में येलो कलर सेलेक्ट करेंगे और फिर से हम यहाँ पे कर्व लाइन ड्रॉ करेंगे। तो हम यहाँ पे फिर से माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए ड्रॉ करते हैं कुछ इस टाइप से। उसके बाद फर्स्ट टाइम में हम इधर से और सेकेंड टाइम में ऊपर से कुछ अंदर की ओर करेंगे। उसके बाद फिर से एक और कर्व लाइन ड्रॉ करेंगे येलो कलर का और यहाँ पर यहाँ से मिला देंगे। उसके बाद माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए कुछ इस टाइप से करना है और दो बार कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ पे कलर फिल करेंगे तो आप यहाँ पे बकेट सेलेक्ट करेंगे और ये yellow colour red colour fill करने के लिए आप यहाँ पे कलर वन में रेड कलर सेलेक्ट करेंगे और आप यहाँ पे बकेट सेलेक्ट करके फिर से ऊपर रेड कलर फिल कर देंगे। अब आपका पिक्चर कुछ इस टाइप से दिखने लगा। अब यहाँ पर मान लीजिए हमको नीचे की ओर स्टार वगैरह बनाना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कलर वन और कलर टू दोनों में सेम कलर रखेंगे। तो जो स्टार होगा हमारा वो येलो कलर का होगा, तो हम क्या करेंगे, कलर वन और कलर टू में दोनों में सेम कलर चूज कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे स्टार वाला शेप सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद साइज़ में सबसे कम जो इसका आउटलाइन का विड्थ जो होगा उसका एक पिक्सल होगा, आप उसको सेलेक्ट करेंगे और फिल में आके आप यहाँ पे सॉलिड कलर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपने कीबोर्ड से शिफ्ट बटन को प्रेस करते हुए कुछ इस टाइप से आप यहाँ पे फास्टली ड्रॉ करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है और आपको इस वीडियो से कुछ सीखने का मौका मिला है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना एकदम ना भूलिएगा और साथ में बेल वाले नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उस वीडियो को देख सकें। साथ में ही हमारी दूसरी चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस चैनल को भी फॉलो ज़रूर कर लेंगे। तो हम मिलेंगे अब एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद जय भारत।